नमस्कार आप देख रहे हैं रिपोर्ट्स इंडिया पाकिस्तानी मौलवी की अजीब दली कहा असलीलता की वज़े से अल्लाह ने भीजा है कुरोना कप्र को पडोसी देश और आतंक के गड़ पाकिस्तान से कुरोना को लेकर आई इस टिप्पनी को सही मान ले तो दुनिया भर के वैग्यानी को डॉक्टरों समेथ सभी को अपना बोरिया बिस्तर समेट कर घर चले जाना चाहिए मौलाना ने कहा कि न तो इस विमारी से बचाव के लिए टीके की खोज करनी चाहिए नहीं रोक थाम के उपाय क्योंकि बकॉल पाकिस्तान के प्रमुख मौलवी बढ़ती असलीलता और नगनता के कारण अल्ला का क्रोध कुरोना वाइरस महमारी की रूप में सामने आया है मौलवी के इस टिप्पनी को लेकर जम कर विवाद हुआ है राइट्स एक्टिविस्ट और सिविल सोसाइटी के सदस्यों ने राष्ट्रे टेलिविजन पर की गई इस टिप्पनी के निंदा की है मौलाना ने ये टिप्पनी कोविट नाइन्टीन से प्रभावित लोगों के लिए धन जुटाने के लिए 23 अप्रेल को प्रधान मंतरी इमरान खान के टेलिथॉन के दोरे में की मौलाना जमील के पाकिस्तान में बहुत बड़ी संख्या में अनुयाई है मौलाना ने कहा असलीलता और नगनता के कारण अल्ला को क्रोध आया और उसने कोरोना वाइरिस के रूप में से भेजा मौलाना ने ये भी कहा मेरा देश बेटियों को डांस करवा रहा है उनके कपड़े छोटे करा रहा है समाज में असलीलता आम होने पर अल्ला ऐसे ही अपना क्रोध भेजता है इस टिपणी को मुसलिम बहुसंख्यक देश की आधी आबादी यानि महिलाओं के लिए कठोर और अपमान जनक कहा गया है हम जो एक लफ़ इस्तेमाल करने लड़ना है ये आस्मानी आफ़त है इससे लड़ना नहीं है इसका इलाज करके अल्ला को आजजी दिखानी है और अपना सर सजदे में रख के रोना है इससे हम लड़ नहीं सकते इस लफ़ को अपनी जबान से निकाल दें चाहे दिल में उसके बारे में कोई तकब्र नहो लेकिन ये लफ़ अल्ला को पसंद नहीं है कि मुझसे लड़ना चाहते हो दिखने एक छोटे से वायरस से लफ़ नहीं सारी दुन्या को हिला कर रख दिया कानून और न्याए के संसदिय सच्चिव बैरिस्टर मालेका बुखारी ने ट्वीट किया एक महामारी का प्रसार कभी भी नहीं होना चाहिए और किसी भी परिस्तिवी में इसे महिला की धर्मिनिष्टा या नैतिक्ता से जुड़ा नहीं होना चाहिए इस तरह दोनों को जोड़ना खतरनाक है क्योंकि महिलाओं और लड़कियों के खिलाब हिंसक अपराद लगातार बढ़ रही है वही संगे मानवा अधिकारी मंत्री शिरीन मजारी ने कहा हम इस तरह के भद्दे आरोपों के बहाने महिलाओं को निसाना बनाना स्विकान नहीं करेंगे पाकिस्तान में हमने पाकिस्तान के सविधान में नहीत अपने अधिकारों का दावा करने के लिए कड़ा संगर्स किया है पाकिस्तान में महिलाओं के बारे में भद्धी टिप्पणी के लिए मौलवी के आलोचना करते हुए उन्होंने कहा कोविड-19 महामारी के पीछे महिलाओं के छोटी आस्तीन पहनने को कारण बताना पूरी तरह गलत है ऐसा करके युवाओं को गुमराह किया जा रहा है ये या तो महामारी के बारे में अज्ञानता को दरसाता है या एक गलत मानसिक्ता वाली सोज को ये पूरी तरह अस्विकार्य है बता दे कि पाकिस्तान में लगभग 12,000 लोग इस कुरोना वाइरस से संक्रमित हैं जबकि यहां मृत्यू का आकड़ा 253 तक पहुँझ गिया है वहीं दूसरी दरब पाकिस्तान में कुरोना वाइरस से संक्रमित होने वाले डॉक्टरों की संग्या सनिवार को बढ़कर 160 हो गई जबकि तीन स्वास्तकर्मियों की मौत हो चुकी है वहीं देश में व्यक्तिकत सुरक्षा उपकरण PPE की कमी को लेकर मेडिकल स्टाफ का विरोध सनिवार को नवे दिन भी जारी रहा पाकस्तान मेडिकल एसोसियेशन के अनुसार एक हपते पहले वाइरस से संक्रमित हुए डॉक्टर मौहमत जाविद इकबाल की पेशावर में मौत हो गई इससे पहले गिलगित बाल्टिस्तान और कराची में एक-एक डॉक्टर की COVID-19 के कारण मौत हो गई थी एसोसियेशन के अनुसार अब तक 160 डॉक्टरों समेट 250 स्वास्तकर्मी कोरोना वाइरस से संक्रमित हुए हैं पाकस्तान में पंजाब स्वास्त विभाग के बाहर डॉक्टरों और नर्सों के संगठनों का विरोध प्रदर्शन सनिवार को नवे दिन भी चारी रहा उनका विरोध प्रदर्शन इस बात को लेकर है कि प्रयाप्त सुरक्षा किट के आभाव में स्वास्तकर्मी लगातार संक्रमित हो रहे हैं और सरकार का इस तरफ कोई ध्यान नहीं है प्रदर्शन कारियों का नित्रित्व कर रहे डॉक्टर सल्मान हसीव ने बताया हमारा विरोध प्रदर्शन तब तक जारी रहेगा जब तक सरकार हमारे इस वैध मांग को पूरा नहीं कर देती आज इस रिपोर्ट में बस इतना ही अगर आपको हमारा विडियो पसन आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले रिपोर्ट्स इंडिया की खबर